तो हेलो भाई लोग, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल study platform पे। जैसे कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज के इस वीडियो में बात करेंगे defence and strategic studies, जिसको आप military science कहते हैं, ठीक है। बेसिकली ये पेपर जो आपका रहेगा 5th semester के फर्स्ट पेपर का Question paper रहेगा आपका, ठीक है। फर्स्ट पेपर का ये Question paper है, जिसके आंसर की मैं आपको इस वीडियो में कराऊंगा। तो आपका ये पेपर रहेगा राजा महेंद्र प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी का, अलीगढ़ का पेपर रहेगा। अगर कोई स्टूडेंट्स अलग यूनिवर्सिटी से है तो इस पे इसको इस वीडियो को देख सकता है, क्योंकि आपके यूनिवर्सिटी में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी आपको वहाँ देखने को मिलेंगे। और ठीक है, आपको एक बात बता दूं कि जो मैंने वीडियो बनाया था ना आपके लिए, तीन वीडियो मैंने तैयार किए थे military science के लिए, उन तीनों वीडियो में से मैंने डेढ़ सौ क्वेश्चन कराए थे। डेढ़ सौ क्वेश्चन में से चालीस से मतलब कि पैंतीस से चालीस क्वेश्चन इस Question paper में आपको देखने को मिले हैं। तो मैंने जो मेहनत की थी उसका मुझे काफ़ी खुशी है कि मेरे वीडियो से काफ़ी क्वेश्चन आपके आए हैं, है ना। अगर देखो, मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ, अगर कोई स्टूडेंट्स वीडियो देख रहा है जो अलग यूनिवर्सिटी से है, तो आप उन तीनों वीडियो को ज़रूर देख लेना और इस वीडियो को भी ज़रूर देख लेना, क्योंकि आपका पूरा पेपर क्या कहते हैं ना, पूरा एक तरह से पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा इन्हीं चार वीडियो से, ठीक है। तो देखो, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि भारतीय सैन्य अकेडमी, भारतीय सैन्य अकेडमी इंडियन मिलिट्री अकेडमी किस शहर में स्थित है? तो मैंने आपको कराया क्वेश्चन कि देहरादून में स्थित है। A is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सेना की प्राथमिक भूमिका क्या है? देखो, सेना की प्राथमिक भूमिका क्या है क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इसमें थोड़ा मुझे डाउट हो रहा है, लेकिन मैं प्राथमिक भूमिका जो दूंगा वो दूंगा थल आधारित युद्ध कला को, ठीक है। B is the right answer, और बाकी आप एक बार चेक कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, अर्धसैनिक बलों की प्राथमिक भूमिका क्या है? अर्धसैनिक बलों की प्राथमिक भूमिका होती है सीमा सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा। B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, बांग्लादेश से लगी भारतीय सीमाओं की सुरक्षा, सुरक्षा का दायित्व किस अर्धसैनिक बल के पास है? ठीक है, मैंने क्वेश्चन आपको कराया B S F, border security force, B S F के पास है, ठीक है। बांग्लादेश, बांग्लादेश और भारतीय सीमा, भारतीय सीमा की जो मतलब बांग्लादेश और भारत की जो सीमा रे, सीमा है, वहाँ पे कौन सा अर्धसैनिक बल तैनात रहता है? तो बी एस एफ रहता है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत के उत्तर पूर्व में इमरजेंसी निरोधी कार्रवाई में कौन सा बल विशेषता रखता है? तो कौन सा रखता है उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व में कौन सा रखेगा? एक बेसिक सा आइडिया आना चाहिए, असम राइफल, ठीक है। असम राइफल रखेगा ना, तो D is the right, right answer. Next question आपसे कह रहा है, त्वरित कार्रवाई बल किस अर्धसैनिक बल की विशेषता है? मतलब कि त्वरित कार्रवाई जो बल होता है वो किस अर्धसैनिक बल की विशेषता हो जाएगी? आंसर कर देंगे C R P F, A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल मुख्य रूप से किस प्रकार के संस्थानों को सुरक्षा प्रदान करती है? तो आंसर कर देंगे उपरोक्त सभी, क्योंकि देखो बैंक को, मेट्रो रेल और तेल शोधक, तेल शोधक कारखाने आदि फैक्ट्रियों को जो है केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जो है क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। तो D is the right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि सुरक्षा बल जिसको आप बीएसएफ कहते हैं किस मंत्रालय के प्रशासन में है? तो मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया है कि गृह मंत्रालय के, ठीक है, जितनी भी फोर्स है ज़्यादातर गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करती है, मैंने आपको ये बताया था। तो गृह मंत्रालय सारे जितनी भी मैंने आपको सी वो कराए थे, क्या कहते हैं, फोर्स कराई थी, ज़्यादातर गृह मंत्रालय के अंदर ही आ रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है सशस्त्र सीमा बल मुख्य रूप से किस पड़ोसी देश के साथ भारत की सीमा की रक्षा करता है करता है? तो ये मैंने आपको क्वेश्चन कराया कि नेपाल के साथ करता है, ठीक है। मैंने आपसे कराया था कि नेपाल और भारत की जो सीमा रेखा है वहाँ पे कौन सा अर्धसैनिक बल तैनात रहता है, तो आंसर कर देंगे एसएसबी, ठीक है। क्वेश्चन कराया हुआ है, आप गिनते रहिएगा कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, मेरी बात पे यकीन मत करिएगा कि कितने आए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है? ये क्वेश्चन मैंने आपसे कराया था कि भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल हो जाएगा सीआरपीएफ, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल जो जाएगा बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, और भारत का सीआरपीएफ, इस तरह से मैंने आपसे कराया था, ठीक है। चैनल पर नए हो ना, चैनल को लाइक मतलब कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और पिछले वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा अगर आप नई यूनिवर्सिटी हैं, मतलब कि राजा महेंद्र प्रताप से नहीं है क्योंकि ये पेपर वहाँ का है, अलग यूनिवर्सिटी से है ना, तो पेपर वीडियो वही रहेगा आपके लिए भी। पेपर आप प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं, ठीक है। और पेपर में से ना आप देख ज़रूर लेना क्योंकि सारे क्वेश्चन आपको यहीं से मिलेंगे आपके एग्जाम में भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे करा निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है? तो देखो सबसे पुराना अर्धसैनिक बल आप आइडिया कैसे लगाएंगे, इनकी डेट से, ठीक है, कि किसकी स्थापना कब हुई थी। 1835 में हुई थी असम राइफल की, सबसे पुराना हो जाएगा असम राइफल, ठीक है। कछार लेवी के नाम से असम राइफल की स्थापना होती है, 1971 में इसका नाम कछार लेवी से बदल के असम राइफल रख दिया जाता है। मैंने आपको क्वेश्चन कराया हुआ है, गिनते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा था भारतीय परमाणु प्रतिष्ठानों की सुरक्षा का काम किस बल को सौंपा गया है? तो किसको सौंपा गया है? सी I F S, ठीक है, B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एन एस जी जिसको हम बोलते हैं का गठन कब हुआ था? 1984 में हुआ था। क्वेश्चन मैंने आपको कराया हुआ है, याद रखिएगा, गिनते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एन एस जी कमांडो का लोकप्रिय नाम क्या है? एन एस जी कमांडो का लोकप्रिय नाम क्या है? ब्लैक कैट। मैंने आपको क्वेश्चन कराया हुआ है कि एन एस जी कमांडो को ब्लैक कैट कमांडो के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय थल सेना का सेना में सर्वोच्च रैंक क्या है? तो भारतीय थल सेना में सर्वोच्च रैंक हो जाएगी जनरल की, ठीक है। क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भा, भारतीय भारतीय नौसेना में लेफ्टिनेंट जनरल के समक्ष रैंक क्या है? देखो ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा के करा पूछ रहा है, लेकिन इस तरह एक तरह से देखें ना तो क्वेश्चन ये वाला भी मैंने कराया हुआ है। ये कह रहा है कि जो लेफ्टिनेंट जनरल होता है, लेफ्टिनेंट जनरल किस में हो जाएगा आपका? थल सेना में। जनरल के बाद आता है लेफ्टिनेंट जनरल सेकंड नंबर पे, और वाइस एडमिरल आता है आपका नौसेना में। तो पूछा है भारतीय नौसेना में, देखो क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय नौसेना में लेफ्टिनेंट जनरल के समक्ष जो लेफ्टिनेंट जनरल आता है ना, वो आता है थल सेना में। जनरल जनरल के बाद लेफ्टिनेंट जनरल, है ना। तो लेफ्टिनेंट जनरल के बराबर में कौन सी रैंक आती है नौसेना में? तो सबसे पहले आती है आपकी एडमिरल। एडमिरल के बाद क्या आती है? वाइस एडमिरल। तो आंसर कर देंगे vice admiral, B is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह, अगर इस तरह से देखो तो मैंने नहीं कराया है, लेकिन मैंने सबकी रैंक्स आपको ज़रूर बताई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय नौसेना में सबसे बड़ी रैंक क्या है? तो भारतीय नौसेना में सबसे बड़ी रैंक हो जाएगी एडमिरल। क्वेश्चन आपको कराया हुआ है, ठीक है, गिनते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय सेना में निम्न में से कौन सा प्रतीक चिन्ह या फिर बैज फील्ड मार्शल द्वारा लगाया जाता है? तो पाँच स्टार रैंक जो है फील्ड मार्शल द्वारा लगाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आपको कराया हुआ है, पर वैसे नहीं कराया लेकिन पॉइंट में मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होता है, क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कौन सी संस्था भारतीय सेना के अधिकारी कैडेटों को प्रशिक्षण देती है, है ना। ये कह रहा है कि जो कौन सा इंस्टीट्यूट है जो भारतीय सेना के अधिकारी कैडेटों की कैडेटों को प्रशिक्षण देती है, आंसर कर देंगे अधिकारी प्रशिक्षण अकेडमी, ठीक है, officer training academy, A is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि भारतीय वायुसेना का पैराट्रूपर ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पर है? क्वेश्चन आपको कराया हुआ है, आगरा में स्थित है। मैंने आपको बताया था ना पैराट्रूपर टूर पर कहाँ जाते हैं, आगरा पे, इस तरह से कुछ मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत में राष्ट्रीय राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ पर स्थित है? तो भारत में राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी जिसको आप एनडीए बोलते हैं पुणे में स्थित है, क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारतीय सैन्य अकेडमी का आधार वाक्य क्या है? तो भारतीय सैन्य अकेडमी का आधार आ, क्या कहते हैं उसको, आदर्श वाक्य हो जाएगा कर्तव्य, सम्मान और देश, ठीक है, D is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि भारतीय नौसेना में नौसेना अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति करते हैं, मैंने आपको बताया था, क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रक्षा मंत्रालय के कार्य से नहीं है? तो निम्नलिखित में से वो कौन सा कार्य है जो रक्षा मंत्रालय के, रक्षा मंत्रालय नहीं करता? आंसर कर देंगे आपदा सहायता, B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है एनडीए में स्नातक होने पर कैडेटों को आमतौर पर कौन सी रैंक क्या कहते हैं प्रदान की जाती है? जो एनडीए होता है, एनडीए जो होती है ना परीक्षा, एनडीए में स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट होने के बाद आमतौर पर कौन सी रैंक प्रदान की जाती है? तो आंसर कर देंगे लेफ्टिनेंट की, ठीक है, लेफ्टिनेंट की रैंक जो है प्रदान की जाती है थल सेना के अंदर। अब, अब आपको कोई और भी दिमाग में आ रहा होगा, लेकिन A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है सुरक्षा पर कैबिनेट समिति का प्रमुख कौन होता है? देखो यहाँ पे आपने शायद गलती कर दिया होगा, सुरक्षा पर कैबिनेट समिति का प्रमुख कौन होता है? तो आंसर कर देंगे, आंसर हो जाएगा इसका प्रधानमंत्री, ठीक है। लेकिन आपने इसमें राष्ट्रपति या फिर रक्षा मंत्री टिक किया होगा, बट प्रधानमंत्री इज़ द राइट आंसर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का सदस्य नहीं है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का जो सदस्य नहीं होगा वो हो जाएगा शिक्षा मंत्री, ठीक है। रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार तीनों राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के सदस्य होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारतीय सेना में कितने ऑपरेशन कमांड हैं? भारतीय सेना में जो है सात ऑपरेशनल कमांड हैं, आप याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय थल सेना का एक परिचालन कमांड नहीं है? देखो ये क्वेश्चन ना मेरे ख्याल से मुझे लगता है क्वेश्चन इन्होंने गलत आपसे किया है, क्योंकि भारतीय थल सेना में जो है इस चारों ही कमांड आपको देखने को मिलते हैं, पश्चिमी कमांड में, दक्षिणी कमांड भी है, मध्य कमांड और पूर्वी कमांड भी है। चारों कमांड आपको भारतीय थल सेना में देखने को मिलेंगी। अगर वो यहाँ पे कुछ ऑप्शन देते कि पश्चिमी समा कमान जो है कोलकाता में, दक्षिणी यहाँ पे, और एक ऑप्शन आपको गलत दे देता कि मध्य कमांड जैसे मान लो हमारा लखनऊ में, लखनऊ ना देकर आपसे कह देता कि चंडीगढ़ में है, अगर आपसे कहता तो आप इस पर टिक कर देते कि मध्य में जो है चंडीगढ़, मतलब कि जो मध्य कमांड है ना वो चंडीगढ़ में नहीं है। इस तरह से शायद ये क्वेश्चन हो सकता था, लेकिन मेरे ख्याल से क्वेश्चन ये गलत है। अगर आपने इस पर कुछ भी टिक किया होगा तो मेरे हिसाब से आपको पूरे नंबर मिलेंगे, मतलब कि इस पर, क्योंकि ये गलती मेरे को लग रहा है तो यहाँ पे पूरे नंबर आपको मिलने चाहिए, आपने कुछ भी टिक किया हो, ठीक है। और अगर मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो आप मेरे को ज़रूर बता दें कमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारतीय सेना के दक्षिणी कमांड का मुख्यालय स्थित है। तो भारतीय सेना के दक्षिणी कमांड का मुख्यालय जो पुणे में स्थित है, क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारतीय वायुसेना में कितने परिचालन कमांड हैं? कमांड पाँच, ठीक है, सात नहीं, वो परिचालन कमांड भारतीय सेना में जो है पाँच ही, क्योंकि एक वहाँ पे आपको ट्रेनिंग कमांड देखने को मिलेगा और एक मेंटेनेंस कमांड देखने को मिलेगा, है ना। तो पाँच परिचालन कमांड हो जाएंगे। D is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि भारतीय वायुसेना के पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर कर देंगे नई दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन आपको मैंने कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय वायुसेना में पूर्वी वायु कमान का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए भारतीय वायुसेना में पूर्वी वायु, पूर्वी वायु कमान का जो मुख्यालय वो हो जाएगा आपका शिलोंग में। क्वेश्चन आपको कराया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारतीय नौसेना में कितने परिचालन कमांड हैं? तो दो आंसर कर देंगे, ठीक है। दो भारतीय नौसेना में जो होते हैं दो परिचालन कमांड हो जाएंगे। A is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि भारतीय नौसेना की कौन सी कमान अरब सागर में भारत की समुद्री सीमा, समुद्री सीमा की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो देखिए भारत की अरब सागर की तरफ, पश्चिम की तरफ है ना, पश्चिम की तरफ है और पश्चिमी कमान ही हो जाएगी ना, राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, देखो थोड़ा आपको दिख नहीं रहा होगा लेकिन थोड़ा कोशिश करेंगे, क्योंकि जो जिसने भाई ने भेजा है उसका शायद इस तरह से थोड़ा कैमरा थोड़ा मुझे ऐसा लग रहा है, तो खैर उसको कोई मसला नहीं है, आप इसको पढ़ने का कोशिश करेंगे। देखो कह रहा है कि भारतीय सेना की कौन सी शाखा मुख्य रूप से बाढ़ सुरक्षा और राहत कार्यों के संचालन के लिए जिम्मेदार है? तो आंसर कर देंगे इंजीनियरिंग विभाग, ठीक है, A is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि भारत का निम्नलिखित में से किसके साथ रक्षा और स्ट्रैटेजिक सहयोग नहीं है? Very very most important question है। तो भारत को जो है देखो दक्षिण अफ्रीका के साथ भी है, ब्राज़ील के साथ भी है, रूस के साथ तो सबको पता ही है, चीन के साथ जो है स्ट्रैटेजिक सहयोग नहीं है। A is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कौन सा भारतीय सैन्य संस्थान विदेशी सेना के जवानों को विशेष प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए प्रसिद्ध है? अब भारत में विदेशों को सेना क्यों, मतलब कि क्या कहते हैं उसको, प्रशिक्षण क्यों दिया जाएगा, है ना, इनमें से कोई नहीं। D is the right answer. Next question आपसे कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत के वर्तमान एयर चीफ मार्शल कौन है? आपको मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है, air marshal Vivek Chaudhary, A is the right answer. Next question आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन भारतीय सशस्त्र बलों की एकमात्र त्रिसेवा कमान है? तो आंसर कर देंगे अंडमान निकोबार, ठीक है। भारतीय निम्न में से कौन भारतीय सशस्त्र बलों की एकमात्र त्रिसेवा कमान है? Andaman Nicobar, B is the right answer. Next question आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रक्षा मंत्रालय के अधीन नहीं है? तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, ठीक है, सीआरपीएफ जो है रक्षा मंत्रालय के अधीन नहीं है। क्वेश्चन आपको मैंने इस तरह से कराया था कि जो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल होता है ना वो गृह मंत्रालय के अधीन होता है। इस तरह से क्वेश्चन आपको कराया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय सेना में शॉर्ट सर्विस कमीशन अधिकारियों के लिए मुख्य प्रशिक्षण अकादमी संस्थान कौन सी है? तो आंसर कर देंगे अधिकारी प्रशिक्षण अकादमी, जिसको आप ऑफिसर ट्रेनिंग अकेडमी ओटीए बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कौन सा देश भारत को भारत को एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की आपूर्ति करता है? तो आंसर कर देंगे रूस, C is the right answer. Next question आपसे कह रहा है आपदा राहत कार्यों में नागरिक प्राधिकरण के साथ सहयोग करते समय सशस्त्र बलों का प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है? तो सशस्त्र बलों का प्राथमिक उद्देश्य होता है आपका जीवन और संपत्ति बचाना, D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय सेना में प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर कौन है? देखो दिखने में थोड़ा दिक्कत हो रहा होगा, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, बट आप एडजस्ट करेंगे, फिर से पढ़ लीजिए चाहे तो, कि भारतीय सेना में प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर कौन है? आंसर कर देंगे औपचारिक कर्तव्य के लिए जिम्मेदार अधिकारी, D is the right answer. Next question आपसे कह रहा है, इस क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए ना आपको, टेलीग्राम पे मैं इसको डाल दूंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा और आराम से जूम करके इसको देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारत ने संयुक्त राज्य अमेरिका के परमाणु समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए थे? आंसर कर देंगे 2006 में हस्ताक्षर किए थे, B is the right answer. Next question आपसे कह रहा है कि कौन सा देश सैन्य अभ्यास मालाबार प्रतिभाग नहीं करता है? आंसर कर देंगे चीन, A is the right answer, ठीक है। इसका पीडीएफ के लिए मुझे आप मैसेज कर सकते हैं चाहें तो व्हाट्सएप पे, मैं वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा या फिर पीडीएफ ही सेंड कर दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है भारतीय वायुसेना की आधिकारिक स्थापना किस वर्ष में हुई थी? ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया हुआ है कि भारतीय वायुसेना की आधिकारिक स्थापना जो 1932 में हुई थी, ठीक है। नौसेना की इसके जस्ट दो साल बाद 1934 में हुई थी। इस तरह से मैंने आपसे क्वेश्चन कराया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारतीय सेना की सेना आयुध कोर की जिम्मेदारी क्या है? आंसर कर देंगे गोला बारूद आपूर्ति और प्रबंधन करना, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारतीय सेना की एक डिवीज़न की कमान कौन संभालता है? तो भारतीय सेना की एक डिवीज़न की कमान जो है मेजर जनरल संभालता है, D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में कौन सी संस्था एनडीए राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी परीक्षा आयोजित करती है? आंसर कर देंगे यूपीएससी, संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, चयन प्रक्रिया में एसएसबी का उद्देश्य क्या है? आंसर कर देंगे व्यक्तिगत साक्षात्कार और मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन, C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया हुआ है कि भारतीय सेना भारतीय सेना दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को मनाया जाता है। मैंने आपको बताया था 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारतीय सेना दिवस पहली बार मनाया गया था, 15 जनवरी याद रखिएगा इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारतीय सेना का आदर्श वाक्य क्या है? तो भारतीय सेना का आदर्श वाक्य हो जाएगा स्वयं से पहले सेवा, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया है, क्वाड में किन देशों के बीच रणनीतिक संवाद शामिल है? आंसर कर देंगे Bharat, America, Japan, Australia, A is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारत में बाढ़ राहत कार्यों के समन्वय के लिए मुख्य रूप से कौन सी सरकारी एजेंसी जिम्मेदार है? आंसर कर देंगे नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, जिसको आप एनडीआरएफ बोलते हैं, ठीक है, B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्र सरकार को नागरिक प्राधिकरण की सहायता के राज्य में सशस्त्र बलों को तैनात करने की अनुमति देता है? आंसर कर देंगे अनुच्छेद 355, D is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, नागरिक प्राधिकरण के साथ सशस्त्र बलों के सहयोग के लिए मार्गदर्शन सिद्धांत क्या है? तो सैन्य प्रभुत्व, A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारतीय नौसेना का आदर्श वाक्य क्या है? तो देखिए भारतीय वायुसेना का जो आदर्श वाक्य हो जाएगा आपका शाह नो वरुण, शाह नो वरुण, जो कि इन ऑप्शनों में है ही नहीं। तो आपने जो भी आंसर लगाया होगा मेरे हिसाब से आपको पूरे नंबर मिलने चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से भारतीय सेना में सैनिकों की सबसे छोटी इकाई के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला शब्द है कौन सा है? आंसर कर देंगे squadron, B is the right answer. Squadron में मिनिमम अठारह आपके वायु सैनिक हुआ करते हैं, ठीक है। अठारह वायु सैनिकों की एक टुकड़ी को स्क्वाड्रन कहते हैं और दो तीन स्क्वाड्रन को मिला के आपका प्लेटून बन जाता है। बटालियन जो होता है उसमें कब करीब करीब तीन हज़ार तक सैनिक हुआ करते हैं, पाँच सौ से तीन हज़ार के आसपास, और तीन चार बटालियन मिलकर एक ब्रिज बन जाते हैं। इस, इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। तो सबसे छोटी जो इकाई हो जाएगी आपकी स्क्वाड्रन हो जाएगी, जिसमें सिर्फ मात्र अठारह सैनिक हुआ करते हैं, वायु सैनिक हुआ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी में आवेदन करने के लिए आवश्यक न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या है? आंसर कर देंगे कक्षा twelfth pass, B is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, भारतीय सैन्य अकादमी, नौसेना अकादमी और वायुसेना अकादमी में भर्ती के लिए संयुक्त रक्षा सेवा परीक्षा कौन सा संगठन आयोजित करता है? आंसर कर देंगे यूपीएससी, संघ लोक सेवा आयोग, D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे, आप पीडीएफ मुझसे ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है, या फिर ना लें तो आप वहाँ पे आपको मिल जाएगा, क्या कहते हैं उसको, टेलीग्राम पे। था कि किस अर्धसैनिक बल को पहाड़ी लोगों का मित्र कहा जाता है? यह भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में तैनात है। तो आपको पूरा हिंट दे दिया कि पूर्वोत्तर में रहते हैं तो कौन रहता है, अभी असम राइफल रहता है, और मैंने आपको क्वेश्चन बेसिकली कराया हुआ भी है, Assam rifle is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कौन सा अर्धसैनिक बल आतंकवाद विरोधी और बंधक बचाव कार्य में विशेषता रखता है? आंसर कर देंगे NSG, national security guard, C is the right answer. Question आपको मैंने कराया हुआ है, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन पीछे रह गए जो मैं बता नहीं पाया, खैर कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है कि कौन सा शब्द व्यापक है और इसमें सशस्त्र बलों की सभी शाखाएं शामिल हैं? तो आंसर कर देंगे रक्षा बल, ठीक है, रक्षा बल, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया है, भारतीय सेना की स्थैतिक संरचना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? आंसर कर देंगे अंतर्राष्ट्रीय शांति mission, D is the right answer. Next question आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन भारतीय सेना का सहायक शाखा है? निम्नलिखित में से कौन जो है भारतीय सेना का सहायक हो जाएगा? आंसर कर देंगे the armed corps, A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नौसेना की सबसे बड़ी स्थैतिक संरचना है? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो है मुझे थोड़ा डाउट है, कौन सा होगा कौन सा नहीं होगा, तो आप इसका आंसर जो मुझे कमेंट में बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारतीय वायुसेना का कौन सा स्थैतिक संरचना प्रशिक्षण और शिक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो यहाँ पे वायुसेना का पूछा, आंसर कर देंगे प्रशिक्षण वायु कमान, C is the right answer. Next question आपसे पूछा गया है, भारतीय सेना के संदर्भ में सी ओ ए एस का क्या अर्थ है? तो सी ओ ए एस का अर्थ हो जाएगा आपका chief of army staff, B is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर होता है आपका भारत का राष्ट्रपति, C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, बाढ़ राहत कार्यों में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ की क्या भूमिका है? तो आंसर कर देंगे विशिष्ट खोज एवं बचाव अभियान, C is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सेना प्रमुख की मुख्य भूमिका क्या है? तो सेना प्रमुख की मुख्य भूमिका होती है सेना की operational command, A is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था भारत की रक्षा से संबंधित मामलों पर भारत के राष्ट्रपति को सलाह कौन देता है? तो आंसर कर देंगे प्रधानमंत्री देता है, A is the right answer. ठीक है, यहाँ पे आपका पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व हो चुका है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। टेलीग्राम पे मैसेज कर दिएगा, नहीं व्हाट्सएप पे मैसेज कर दिएगा, मैं आपको पीडीएफ का लिंक सेंड कर दूंगा, आप उसमें देख के आराम से पढ़ते रहिएगा। ठीक है, मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक रहेगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट ज़रूर कर देना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर ज़रूर करना, आपसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी। ठीक है, फिर ख्याल रखें अपना, अल्लाह हाफिज़।